हेलो दोस्तों मार्शल एटेक में आप सभी का स्वागत है मार्शल एटेक लाश्ट वीडियो में हमने देखा था डिक्लाइन वेडियेशन में आपको दिखा था मार्शल एटेक के मेन लाइन आज मैं आपको दिखाऊंगा मार्शल एटेक के मेन मूज प्लैक से खिली जाती है मार्शल एटेक याद रखिये रूई लोपेस के सामने खिली जाती है E4, E5 जो Spanish game है उसमें जब A6 करके विशब पर एटेक करते उसके पाद मार्शल एटेक के मूज स्टार्ट होते है परफेक्ट मार्शल एटेक के मूज में आपको आज बताऊँगा कि कितने मूज जो है वो रियल मार्शल एटेक गेम में है तो सबसे पहले वाइट E4 करता है E5, Nf3, Nc6, B5, Rui Lopez, A6, B4, उसके बाद Nf6 नाइट E6 में वाइट रिप्लाई देता है शौट केसल यहां पे बिशब E7, R1, B5 यह पोजिशन में आपको B5 जरूर करना है वनना आपका E5, 35 में है बिशब B3 और यहां आपको करना है शौट केसल और इतने मूज परफेक्ट सबको याद रह जाएंगे एक दम इजी है दोस्तों उसके बाद वाइट जब C3 करता है तो समझ लेना आपको मार्शल अटक खेलने का चांस मिल गया है तो समझ लोग कि आपको मार्शल अटक करने का चांस मिल ला है तो यहां जरूर कीजिए क्योंकि ज्यादा तर वाइट एकसिप नहीं करते क्योंकि ब्लैक की और से बहुत जबज़स्ट अटक आता है और कैसे अटक आता है वह मैं बताऊंगा आज में लाइन मार्शल अटक की यहां आपको तुरंट एक पॉन सेक्रिफाइस करना है डी फाइल डी फाइल में यहां आपको खिलना है नाइट तेक्स डी फाइल के बाद आपका कौन सा पॉन सेक्रिफाइस हुआ एफाइल वाला पॉन तो आफ्टर नाइट टेक्स एफाइल और रूप टेक्स एफाइल अब यह पोजिशन पर्टेक्ट जा रही है ने यहां पे आपका बेस्ट ऑप्शन कॉन सा होगा तो यहां आपके नाइट के ऊपर रुख और विसाब दोनों का आटेग है और आपका एक ही सपोर्ट है तो सिंपल c6 करना है c6 is a best move in Marshall आटेक दोश्तों यहां पे 11 वू हो चुके है 11 एवन मूँ कम्प्लीटेड सीशिक्स के बाद वाइट का बेस्ट रिप्लाइब होता है नौर्मली डीपोर लेकिन काई बार ऐसा होता है लेकिन ये ब्लैक के लिए ज्यादा अच्छा है अगर भीषब टेड टेडिपाय इस वाइट B sub D5 के बदले D4 is a main line, D4 के बारे में हम देखेंगे मेरे अगले वीडियो में, यहाँ पर B sub takes D5 आद देखते हैं, C takes D5, उसके बाद कौन सी मूँव वाइट की होनी चाहिए, main line, main move, आपको पता होना चाहिए, वीडियो पूश करके आप सोच सकते हो कि D4, यहाँ पे बेस्ट मूँ कौन सी है, D4 क्योंकि वाइट का जो रूख है, वो सपोर्ट में आ जाएगा, वाइट का जो light, dark square bishop है, open हो जाएगा, और इससे better move हो ही नहीं सकती, वाइट के लिए, तो D4 के reply में, आपको यहाँ देना है, bishop D6, one more pawn sacrifice, लेकिन यह एक blunder है, अगर वाइट ने rook takes, D5 किया, तो bishop sacrifice, then, king takes H2, और आपको simple queen takes, rook मिल जाएगा, exchange अप हो जाएगा, तो यह एक छोटी सी thread थी, जो सबको पता तो चल भी जाती है, लेकिन हो सकते कि कई player को पता नहीं हो, और ऐसी mistake कर दे, इसलिए हम यहाँ पे एक invisible move करते है, bishop D6, white reply देगा, rook E3, rook E3, उसके सामने, यहाँ आपको खिलना है F5, F5, next rate है F4 की, तो F5 के सामने, knight D2, white develop में अगर ध्यान देता है, तो next move आपको करना है F4, rook E1, और उसके बाद, rook A7, यह एक surprise move है, rook को बैटरी बनानी है, F5 में, rook F7 लाख है, white का जो light square bishop पर वो चला गया है, इसी का फाइदा लेने के लिए हम बैटरी बनाएंगे, F7 डागनल पर, इसलिए हम F5 खेलते हैं, ताकि light square bishop कोई attack करेगा नहीं, rook A7, 16 move हो गए, अगर white यहाँ पर knight F3 develop करता है, तो यहाँ simple bishop G4, और दोस्तों यह position black के लिए काफी danger है, मतलब black के लिए काफी अच्छी position है, यहाँ से, I think black जब जब अटेकिंग खेल सकता है, और बहुत सारे एक bon sacrifice के बाद, black को इसका compensation जरूर मिले, दूसरा variation दिखाता हूँ, E4, उसके बाद, E5, NF3, NC6, BB5, A6, B4, Nf6, C7, B5, B3, C3, D5, D3, यह decline देखा था हमने, D3 के बदले, E6, D5, Nf6, D5, और, D4, यह भी अलग है, D4 के बदले, Nf6, E5 देखते हैं, यह main line है, Rook, Tx, E5, C6, उसके बाद, B6, Tx, D5 के बदले, यहां हम, B6, से अगर knight नहीं white मारता है, तो एक और option है, D3, D3, या तो फिल, D4, लेकिन मैं पहले बताऊँगा, आपको D3 के बारे में, D3 में आपको किलना है, B6, BD6 से, Rook पे अटेक आता है, RE1, यह white का reply based होगा, RE1, और यहां पे, B6, F5, D3 पे pressure बनाना है, B6, F5, उसके बाद, Knight D2, Knight D2 के reply में, Knight F4, अब D3 pawn hanging है, और उसके उपर double attack हो गए है, तो Knight F4 के बाद, Knight E4, यह white का based move है, और line closing का option है, Knight E4, और यहां, Knight takes D3, B6, G5, यह white के बाद, best option है, B6, G5, आपकी queen पे counter attack करना है, Queen D7, simple save कर लो, और उसके बाद, Bishop G5, Condition, और Rook E3, यह position, Black की favor में है, और game, I think, ज्यादा तर, यह game जो खेली गई है, उसमें most result, draw में ही आया है, लेकिन, आप Black से यह try कर सकते हैं, दोस्तो, next video में, जलत ही मिलेंगे हम, इसके main line, और भी बहुत सारे variation है, तो एक भी वीडियो, मिश मत कीजिए, 1 by 1 पूरी सीरीज, आपको देखने हैं दोस्तो, Master Rattek की, बहुत बड़ी सीरीज बनाऊँगा मैं, तो इसलिए, चैनल को सब्स्राइब, जरूर करके रखे, खेलने में, Black से बहुत मजाएगा, E4, E5, रूर लॉपेस लाइन में, तो जल्द ही मिलेंगे दोस्तो, जय हैं, जय गुद्दा,